खबर भदोही जिले से है जहां कसाई टोला में चापड से वार कर भाई ने ही भाई की और उसके पत्नी की हत्या कर दी है तथा उसके बच्चे को भी बहुत बुरी तरीके से मारा है उत्तर प्रदेश के भदोही जनपर के नगरपालिका परिशद के मोहला जमुंदा कसाई टोला में दो सगे भाईयों में मार फिट का मामला सामने आया है जिसमें छोटे भाई ने अपने बड़े भाई वा भावी को धारदार हतियार से मार कर उनकी हत्या कर दी है जबकि नौ मा के बच्चे को भी गंभी रूप से घायल कर दिया है जनकारी के मुताबिक दोनों भाईयों में विवाद हुआ था जिससे छोटे भाई ने धारदार हतियार से अपने भाई जमील उम्र 36 वर तथा उनकी पत्नी 33 वर जिनकी उम्र थी और 9 मा के बच्चे पर वार किया जिसमें पत्ती पत्नी की तुजान चली गई अभी बच्चा अभी गंभी रूप से घायल है चिकित्चिकों ने जमील वो उसकी पत्नी को मृत घोसित कर दिया और 9 मा का बच्चा अभी भी गंभी रूप से घायल बता जा रहा है जिसका उपचार जिले के MBS होस्पिटल मे कराया जा रहा है सुच्रा मिलते ही सीयो प्रयांग जैन कोतवाली प्रभारी चित्रकुट पूरी भारी पुलिस फोर्थ के साथ मौके पर पहुच कर मामले की जाच में जुटे हुए हैं वहीं छोटा भाई हत्या करने के बाद ही फरार है पुलिस अभी भी उनकी तलास में जुटी हुई है